इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Zerotuss XP Syrup बलगम वाली खांसी से राहत दिलाता है। यह गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इससे सांस लेना आसान हो जाता है और खांसी की आवृत्ति कम हो जाती है। Zerotuss XP Syrup allergy के लक्षणों जैसे आंखों से पानी बहना, छींकना, नाक बहना या गले में जलन से भी राहत दिलाएगा। लक्षणों को कम करने के लिए दवाओं के साथ पर्याप्त मात्रा में हल्का गर्म पानी पिएं और गर्म नमक के पानी से गरारे करें। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। Zerotuss XP Syrup भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Zerotuss XP Syrup तीन दवाओं एम्ब्रोक्सोल, लेवोसल्बुटामॉल और गुएफेनेसिन से मिलकर बनी है जो बलगम वाली खांसी से राहत दिलाता है। एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलिटिक है जो बलगम यानी कि कफ को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। लेवोसल्बुटामॉल ब्रोंकोडायलेटर होता है। यह वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम देकर काम करता है और वायुमार्ग को चौड़ा करता है। गुएफेनेसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम यानी कि कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और वायुमार्ग से इसे हटाने में मदद करता है। साथ में वे सांस लेना आसान बनाते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।